आज मैं आप लोगों को बताऊंगी 30 inches double katori blouse boat neck में, जिसमें का सामने गला जो है डीप नेक में होगा, बैक नेक जो है बोट नेक में होगा। और इस ब्लाउज़ का रिक्वेस्ट जो है सुमित्रा दास जो हमारे व्यूअर हैं उन्होंने करा था, तो मैंने ये वीडियो उन्हीं के रिक्वेस्ट पे ये वीडियो बन रहा है। तो hope you like the video. अगर आपको अच्छा लगे ये वीडियो तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और शेयर करें, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे ब्लाउज़ जो है 30 इंचेस है, तो उसका चौथा हिस्सा यहाँ पे 7.5 इंचेस हो जाएगा, 1.5 इंच का हम मार्जिन ले लेंगे, तो टोटल यहाँ पर 9 इंचेस हो जाएगा। और यहाँ पे ब्लाउज़ का लंबाई जो है मैं 12 इंच रखूँगी, 1 इंच और लूँगी मैं यहाँ पर आ, सिलाई के लिए, जो ऊपर नीचे सिलाई के लिए चला जाएगा उसके लिए। अब यहाँ पर शोल्डर का मार्किंग करेंगे हम, तो शोल्डर यहाँ पर 6.2 इंचेस और आर्म होल भी 6.2 इंचेस करके हम यहाँ पर रखेंगे। ब्लाउज़ का जो है लेंथ आप बढ़ा भी सकते हैं, ये आपके ऊपर है, है ना, लेकिन उसमें का मेज़रमेंट वगैरह फिर चेंज हो जाएगा, तो ये बात भी ध्यान रखिएगा। तो स्मॉल साइज़ है एकदम से, तो इस वजह से मैं इसे लेंथ जो है छोटा रख रही हूँ, क्योंकि 30 इंचेस बहुत छोटा साइज़ होता है इसलिए। तो यहाँ पर जो है 6.2 इंचेस जो है शोल्डर हो जाएगा और 6.2 इंचेस का ही आर्म होल हो जाएगा। और यहाँ पर जो है आर्म होल का गोलाई जो है मैं यहाँ पर 1.2 इंचेस ले रही हूँ यहाँ पर इस तरीके से। अब यहाँ पर जो है बैक नेक का बना रही हूँ, तो बैक नेक का जो नेक का विड्थ है वो यहाँ पर 3 इंच हो जाएगा और इसमें का जो डेप्थ होगा, इसकी जो गहराई होगी वो यहाँ पर 3.5 इंच हो जाएगी, ठीक है। तो इससे कम नहीं लेना है आपको, क्योंकि क्या होता है कि बहुत लोगों को अच्छा लगता है कम जो है डेप्थ होता है तो, या फिर जो है इससे कम रखिएगा ना तो एकदम चढ़ा चढ़ा टाइप लगता है। इस वजह से अगर आप हाई नेक वगैरह बनाते हैं तब की बात अलग हो जाता है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर 1.2 इंचेस का मार्किंग करके यहाँ पे गोलाई का शेप दे रही हूँ। तो इस तरीके से आपको भी मार्किंग कर लेना है और इस तरीके से जो है बोट नेक की कटिंग कर लेनी है। ये बैक पार्ट है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है मैं फ्रंट पार्ट ले रही हूँ। फ्रंट पार्ट का भी सेम इसमें का लंबाई चौड़ाई सेम है, सिर्फ जो है 1 इंच एक्स्ट्रा हमने यहाँ पर लंबाई एक्स्ट्रा रखा है। यहाँ पर वहाँ पर 13 इंच था, तो यहाँ पे इसकी लंबाई जो है 14 इंच है। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने प्लेस कर लिया है जो बैक पार्ट है उसको फ्रंट पार्ट के ऊपर में एज it is, और यहाँ पर फ्रंट पार्ट 1 इंच लंबा है यहाँ से नीचे के साइड से, है ना, मिल गया है तो हो नहीं दिख रहा होगा आपको। तो यहाँ पे इस तरीके से मार्किंग कर लेना है। आर्म होल भी मैंने मार्किंग करा है और नेक में हल्का सा मैंने यहाँ पे मार्किंग कर लिया है। अब बैक पार्ट जो है उसको हम हटा लेंगे। अब हटाने के बाद जो है सिंपली यहाँ पर हम अब इसकी मार्किंग करेंगे।
तो यहाँ पे देखिए हम सिंपली जो है आर्म होल का मार्किंग करेंगे। तो आर्म होल की के लिए हम जो हमने मार्किंग करा था वो उसी के ऊपर हम एक बार फिर से इस तरीके से चौड़ाई का शेप दे देंगे अच्छे से। और यहाँ पर नेक के लिए जो है मैं इस तरीके से मार्किंग करेगा ना तो अच्छे से नहीं आता है, तो वो सीधे मार्किंग यहाँ पर कर रही हूँ मैं। तो छः इंच पर जो है नीचे का डेप्थ ले रही हूँ, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। और यहाँ पर इसकी चौड़ाई जो है तीन इंच ले रही हूँ, जो कि हमने बैक पार्ट में जो लिया था ना इसमें का चौड़ाई उतना ही मैं यहाँ फ्रंट पार्ट में भी लेना है आपको, इसमें का जो चौड़ाई है। और यहाँ पर इसकी जो गोलाई है वो वन पॉइंट टू इंचेस पर मैं ले रही हूँ इस तरीके से, है ना। एक इंच पे नहीं लेना है इसका गोलाई, नहीं तो बहुत ज़्यादा ही ये इसमें का गोलाई उतना गोल नहीं बनेगा। तो वन पॉइंट टू इंचेस का इसमें का गोलाई का शेप ले लेना है आपको नेक के लिए। तो ये नेक हो गया और ये साइड जो है आर्म होल हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ले लेना है। अब यहाँ पर बेल्ट का मार्किंग करना है। तो बेल्ट का मार्किंग आपको करना है ग्यारह इंच पर इस तरीके से, क्योंकि ब्लाउज़ का लेंथ जो है छोटा है तो इस वजह से हम बेल्ट भी छोटा बनाएंगे और इसमें का जो लेंथ है वो भी यहाँ पर छोटा होगा। तो इस वजह से ग्यारह इंच पर जो है मैं बेल्ट का मार्किंग कर रही हूँ इस तरीके से। अगर आप ब्लाउज़ का लंबाई ज़्यादा रखते हैं जैसे तेरह इंच वगैरह, तो बेल्ट भी का लंबाई भी यहाँ पे बड़ा होगा। अब यहाँ पर मैं जो है सीधे आर्म होल की मार्किंग करूँगी। तो आर्म होल के लिए मैं ज़ीरो पॉइंट सेवन इंचेस पर फ्रंट आर्म होल में मार्किंग करूँगी इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए जो हमने आर्म होल रखा है ना उसका हम सेंटर निकालेंगे। तो सेंटर निकालने के बाद ना आपको हल्का सा अंदर की तरफ खांच देते हुए इस तरीके से गोलाई का शेप देना है, क्योंकि जब बोट नेक बनाते हैं ना और ये शेप आप नहीं दोगे तो front side front arm hole में जो है फुलान आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये बात भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर मैं चेस्ट का मार्किंग कर रही हूँ और मार्जिन ले रही हूँ। अब यहाँ पर कमर जो है छब्बीस इंच है तो उसका चौथा हिस्सा यहाँ पे सिक्स पॉइंट टू इंचेस हो जाएगा। टू इंच हम और एक्स्ट्रा लेंगे और डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे। ज़ीरो पॉइंट टू इंचेस हम और एक्स्ट्रा इसलिए लेते हैं क्योंकि सिलाई के लिए जो है फ्रंट साइड में चला जाता है और एक्स्ट्रा इस वजह से। अब यहाँ पर जो है कटोरी का मार्किंग करेंगे। तो कटोरी का मार्किंग यहाँ पर मैं ले रही हूँ पाँच इंचेस, पाँच इंच का ले लेना है आपको। और यहाँ पर जो है एक इंच गले के ऊपर से ले लेना है और पाँच इंच का गोलाई का शेप देते हुए आपको इस तरीके से इसका राउंड का शेप बना लेना है इस तरीके जैसे कि आप देख रहे हैं उस तरीके से आपको बना लेना है। अब यहाँ पर मैं बेल्ट का मार्किंग कर रही हूँ कर्व के लिए, आप दे भी सकते हैं नहीं भी देंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। दो इंच इसमें का लंबाई हो जाएगा और यहाँ से ज़ीरो पॉइंट सेवन इंचेस का यहाँ पे कर्व का शेप दे रही हूँ मैं। दो इंच इसमें का लंबाई और यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट सेवन इंचेस का ऊंचाई जो है इस तरीके से करके ले लेना है आपको और इस मार्किंग कर लेना है और आपको सिंपली इसकी कटिंग कर लेनी है। तो देखिए हमने यहाँ पर इसकी कटिंग कर ली है।
तो इस तरीके से देखिए ये कटिंग हो चुका है, इसमें का कर्व शेप भी आ चुका है यहाँ पे। और इस तरीके से आपको कटिंग कर लेना है। और ये जो कटोरी का फर्मा है ना उसका भी आपको नहीं फेंकना है। अब मैं इसमें का कटोरी का फर्मा जो है पेपर में रख के बताती हूँ कैसे आपको इसका कट करना है उसके लिए। तो क्या करना है आपको कि सिंपली जो है नीचे साइड से आपको 2.2 इंचेस लेना है। इस तरीके से 2.2 इंचेस पर ही आपको इसकी मार्किंग करनी है, क्योंकि हम कम साइज़ के लिए बना रहे हैं इस वजह से। तो यहाँ पे 2.2 इंचेस पर आपको मार्किंग कर लेना है। अब जो है हमने जो कटोरी का जो फर्मा है उसको रखेंगे एज it is, और इस तरीके से रखेंगे, इस तरीके से प्लेस करेंगे कि दोनों साइड एक एक इंच बच जाए। तो यहाँ से देखिए एक इंच जो है बचना चाहिए, इस तरीके से आपको प्लेस करना है। अब इसके चारों तरफ आपको मार्किंग करना है। अभी जो हमने कर्व का शेप दिया है ना उसको नहीं देना है। यहाँ पर एज it is जो है कटोरी का जो फर्मा है ना उसके चारों तरफ आपको मार्किंग कर लेना है इस तरीके से। अब यहाँ पे देखिए जो नेक है, नेक साइड से आपको आ, मतलब नीचे साइड से एक एक इंच एक्स्ट्रा ले लेना है, आपको मार्किंग कर लेना है इस तरीके से। देखिए सेवन इंचेस हो रहा है, उतना ही आपको नीचे साइड में भी ले लेना है सेवन इंचेस तक। अब यहाँ पर इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है आपको। अब गले के साइड से आपको हाफ हाफ इंच इस तरीके से ले लेना है और आपको इसका गोलाई का शेप दे देना है इस तरीके से बढ़ाते हुए, जैसे कि मैं दे रही हूँ उसी तरीके से। और इस साइड के लिए मैंने स्केल यूज़ करा है, तो इस तरीके से आपको कर लेना है। अब आपको क्या करना है, सिंपली इसकी कटिंग कर लेना है। तो कटिंग करने के बाद बताती हूँ इसके आगे का प्रोसेस। तो देखिए हमने यहाँ पे इसकी कटिंग कर ली है। अब यहाँ पे क्या करना है कि हमको लेना है यहाँ पर 0.7 इंचेस, हम एक इंच नहीं लेंगे, यहाँ पे 0.7 इंच ही लेंगे। यहाँ पे सवा इंच जो है यहाँ पे ले लेना है और सेंटर में इसका मार्किंग कर लेना है। जैसे कि पाँच इंच का कटोरी है तो यहाँ पर सेंटर इसका हो जाएगा ढाई इंच पे। तो ढाई इंच पे इस तरीके से मार्किंग कर लेना है आपको और यहाँ पर 0.7 इंचेस जो है ऊपर की तरफ आपको मार्किंग कर लेना है और इसका इस तरीके से शेप दे देना है आपको। इस तरीके से हाफ फोल्ड कर लेना है आपको। अब हाफ फोल्ड करने के बाद क्या करना है आपको, इस तरीके से जो है जो हमने लाइन ड्रॉ करा है वहाँ से हल्का हल्का कर्व का शेप देना है आपको दोनों साइड में। तो इस तरीके से हल्का हल्का कर्व का शेप देना है, ज़्यादा आपको तिरछा नहीं करना है, नहीं तो ये पफ उतना खूबसूरती के साथ नहीं बन पाएगा, गोल नहीं बनेगा, ठीक है, ये नुकीला टाइप का एक इसका शेप हो जाएगा। तो ये बात भी ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर बेल्ट का मार्किंग करेंगे दो इंच पर और यहाँ पर 0.7 इंचेस ऊपर की तरफ मार्क करके इस तरीके से बेल्ट के लिए गोलाई का शेप दे देंगे हम। जो हमने बेल्ट में दिया था ना सेम वही चीज़ यहाँ पे करना है और इस तरीके से शेप दे करके इसकी कटिंग कर लेनी है। अब आपको क्या करना है कि इसको आपको हाफ फोल्ड कर लेना है। हाफ फोल्ड करने के बाद जो है इसको अच्छे से जो है कर लेना है हाफ फोल्ड। अब यहाँ पे आधा इंच आपको सिलाई के लिए यहाँ पे छोड़ना है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है कटोरी जो है पाँच इंच का है तो उसका आधा यहाँ पर हो जाएगा ढाई इंच, तो वो आपको ले लेना है ढाई इंच पर। अब एक छोटा सा आपको नॉच लगा लेना है, तो जिससे क्या होगा कि दोनों साइड जो है इस तरीके से ट्रायंगल में आपको शेप दे देना है, जिससे कि इसमें डाट बन जाएगा। तो ये एक इंच का डाट बन के रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए हमने यहाँ पे कटोरी का फर्मा यहाँ पे रेडी कर लिया है। यहाँ पे स्लीव्स की कटिंग नहीं बता रही हूँ मैं, क्योंकि मेरे बहुत सारे वीडियोस में आपको स्लीव्स की कटिंग वगैरह मिल जाएगी, तो आप जा कर के देख सकते हैं मेरे चैनल की वीडियोस में जा कर के। अब यहाँ पर जैसे कि बैक पार्ट में मैंने डिज़ाइन वगैरह नहीं क्रिएट करा है, आप चाहें तो कोई सा भी डिज़ाइन वगैरह क्रिएट कर सकते हैं, लीफ बना सकते हैं, मटका डिज़ाइन हो गया, जो भी आपको पसंद हो वो आपको यहाँ बना लेना है अगर आपको पसंद है तो। अगर नहीं बनाना चाहते तब भी कोई दिक्कत नहीं, इस तरीके से भी ये अच्छा लगता है जो पैकअप गला पहनना पसंद करते हैं उनके लिए। तो इस तरीके से मैं सिंपली बता रही हूँ, अगर आप डिज़ाइन वगैरह बनाना चाहते हैं, कट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कट कर लेना है। और हाँ, एक चीज़ और कि ये मैंने पेपर पे कट करा है सिंगल फोल्ड में, जब आप फैब्रिक में रखेंगे तो इसे डबल फोल्ड करके ही कट करना, सबका ये डबल में आएगा, ठीक है। तो ये बात भी ध्यान रखिएगा। तो डबल फोल्ड फैब्रिक में कर लेना है, उसके बाद सारे ये फर्मा है उसको रख करके कट कर लेना है, या फिर डायरेक्ट कपड़े में भी इस तरीके से मार्किंग करके आप इसकी कटिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने ना जो पेपर में ऑलरेडी एक बार कटिंग करके स्टिच करके मैंने करा है, यहाँ पे stitching का वीडियो नहीं बता रही हूँ कि बिकॉज मैंने बहुत सारे stitching का वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, तो आप जाके देख सकते हैं। तो मैंने जो है पेपर पे इस तरीके से कट कर लिया था और कट करने के बाद जो है मैंने इसे अटैच करा है, एक पेपर है उसको स्टिच करा था। तो इस तरीके से आप इस जब इसे सीलेंगे ना तो इसका फाइनल लुक इस तरीके से आएगा, देखिए आप। तो इस तरीके से बेल्ट जो है और कटोरी वगैरह का फर्मा लग के इस तरीके से ये रेडी तैयार होगा। तो देखिए यहाँ पे कितना खूबसूरत तरीके से बन गया है। होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this video.